दोसु मेलबन क्रिकट ग्राउड में पाकिस्तानी टीम के नेट प्रैक्टिस के दुरार एक ऐसा खदरनाक वाक्या हुआ जिसने सबको शौक्ट कर दिया दिवसर पाकिस्तानी टीम के प्रेक्टिस सेशन के दुरान मुहम्मद नवाज का शोड शान मसूद के सर पर जाकर लगा और जैसे ही गेंद लगी शान मसूद जमीन पर गिल पड़े सबी आसपास खड़े खिलाडियों ने जैसे ही देखा कि शान मसूद को बोल लगी है तो सब के चेहरों पर से हवाईया उड़ गे शान मसूद जमीन पर गिल पड़े और फीजियो से लेकर हर खिलाडी नोंने घेर लिया इस दोरान महमद नवाज भी काफी डरे हुए दिखाई दे रहे थे क्योंकि शान मसूद ने हेलमेट भी नहीं पहना था और बोल उनके सीधा सर पर जाकर लगी ऐसे मैं महमद नवाज भी डरे हुए दिखाई दी शान मसूद तकरीबन ऐसे ही 10 मिनट तक जमीन पर पढ़े रहे उसके बाद फीजियो के साथ उन्हें होस्पिटल पहुचाया गया ताकि वहाँ जाकर सकेन किये जा सके दोस्तों उमीद यही करते हैं कि पाकिस्तान के बलेबास जल्द ठीक हो जाएंगे लेकिन इस वीच कुछ पाकिस्तानी फैंस जैसे भी दिखे हैं जो शान मसूद के इंजड होने पर खुश दिखाई दे रहे थी ताकि उनके बदले किसी और बलेबास को मुखका मिल सके लेकिन इस तरह किसी की जोट पर खुश होना यह हर तरह से बुरी बाद तो तो आपका इस पूरी वीडियो पर क्या कहना है